मेरे मुझे बता दे तू किसे और चला दे तू क्या पाया नहीं तू ने क्या ढूंड रहा है तू जो है अंक ही जो है अंसुनी ओ बार्त क्या है बता चलिए कॉर्स दिखे लगा है ठीक है तो सबसे पहला कॉर्ड है E मेजर E मेजर दूसरा बाड़ है A suspended 2 A suspended 2 और साथ में A मेजर भी यूज़ हुआ है A मेजर ठीक है उसके बाद है F sharp minor 11 F sharp minor 11 आप diagram में देख सकते है ठीक है इसको आप यह shift कर देंगे तो यह हो गया है G sharp minor 13 G sharp minor 13 ठीक है और उसके साथ में यह C sharp minor chord भी है C sharp minor chord उसके बाद D major भी है and B major भी है तो इतनी chord फ्यूज़ है फिर से देख लेते हैं E major A suspended 2 F sharp minor 11 यह गया G sharp minor 13 उसके बाद है C sharp minor और E major B major ठीक है तो अब इतने chord फ्यूज़ है I hope आपको समझ में आगा तो चली चलते है रिदम की तरफ इसमें रिदम यूज़ किये वह है down, up, down, up, down, up, down, up, down, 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 up जो last का down up as a filler काम करेगा तो extra down up मत लगाईगा ठीक है जब आप chord change करेंगा इ아니 है यां continuously रिदम को बले करेंगे तो यह down, up, down, up, down, up, down, up, down, down, оп, down, up, down, down, down up , down, up, down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, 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 up बहुर्द भार इना में डखेकर ड़ेकर इनोง करें है? आपको आपको समाज़ में आपको सुने चलें आपको तो चल देंदेदें तब सबाते हैं देखें के लिए हैं तो है है खोई है! तो 1 फिंगर आपके रहेंगे 11th fret 4th नमर की स् Bernard Kn rs पे और दूसरी फिंगर रहेगी 9th fret 3rd number की string पे और जो पैटरन है वह फॉलो करेंगे 4-3-1-2 ठीक है ये फ्रॉट सेम पैटरन फॉलो होगा 4-3-1-2 ठीक है 4-3-1-2 4-3-1-2 ठीक है फिर आपको shift होना है पहली फिंगर रहेगी 9th fret पे और 4th number की string पे और दूसरी फिंगर है व 4-3-1-2 4-3-1-2 ठीक है तो तीन पोजिशन हमने बताई है फिर एक पार इस पे और वापे समय आना है तो ये इस तरीके से रिपीर्ट होगा तो आपको समझ में आ गया हूँ तो चलते हैं प्रोग्रेशन की तरफ तो पहले आपकी जो प्रोग्रेशन है वो है E major, A suspended 2 या A major दोनों में से कोई भी उस कर सकते हैं तो E major, A suspended 2 वापिस F sharp minor 11 and E major तो ये कुछ इस तरीके से है मेरे में बता दे तू, कुछ ना चला है तू next line भी same है, ठीक है, बस verse change है क्या पाया नहीं तूने, क्या हो ने रहा है तू इसको रिदा में भी प्ले करके देख लेते हैं मेरे मन के बता है तू, दे और चला है अब जो next line की progression है वो है F sharp minor 11, G sharp minor 13, A major and B major तो ये कुछ इस तरीके से है जो है अन कहीं, जो है अन सुनी, वो बात क्या है बता क्या है रिदम में भी प्ले करके देख लेते हैं जो है अन सुनी, जो है अन सुनी, वो बात क्या है बता अब यहां से चुरू होगा chorus, मित्वा ठीक है और उसकी जो progression है वो है C sharp minor, D major, A major and E major ठीक है तो ये कुछ इस तरीके से है मत्वा ठीक है तरीक है फिर से, मत्वा बी मेजर, A major, E major ठीक है अब ये second line है उसमें C sharp minor के बाद E major लगेगा फिर इसके बाद D major आएगा अगे, A major आएगा and E major ठीक है तो ये second line है ठीक है तो दोनों ये difference है कि C sharp minor के बाद उसमें A आएगा जो second line है पहली बार में C sharp minor, D major, A major and E major रहेगा तो इसको पूर अपले करके देख रहे हैं जो में पूर ठीक है, बाद आएगे नहीं हुआ है तो ये फिर सके बाद आएगा और सेम प्रप्रेशन नेक्स लाइन के लिए भी रहीगी ठीक अब आपको सी शाप माइनर पर A मेजर D मेजर जब उसे कोई है नेक्स लाइन भी सेम रहीगी तू सुचता है तू सुचता है इसको रिदर में ब्ले करके देख लेते हैं जीवद गड़ी नेवद गड़ी आये ज़र में जब सी कोई है तू सुचता है तू जाइता है जाउ एक है इसकी बाद की जब प्रोग्रेशिन है और है D मेजर और C हार्प मैनर ठीक है ठीक है D नेजिटर तू C शार्प मैनर ठीक है नेक्स लाइन ब्रोड़ी एक प्यासा और गो माधी है जो सेम प्रोग्राशिन रहीद està्क है D major to C sharp minor ही क्या है अब जो progression है वो है A major A major to D major then A major to E major अब जो वापस हमें आना है F sharp माने 11 पे जो हमने पहले इंट्रो में प्ले की से जो है अन्करी जो है अन्सुनी दो बार क्या रहता है ठीक है तो जो progression थी वो है F sharp minor 11 G sharp minor 13 A major and B major ठीक है तो यह कुछ इस तरीके से है जो है अन्करी जो है अन्सुनी तो बार क्या रहता है इसके बाद chorus repeat कर देंगे मित्वा ठीक है तो इसके बाद repeat और लगेंगी चीज़े तो आई होब आप उसको प्ले कर लेंगे अगर कोई अगर लेसे अच्छा लागा तो प्लीज इसे लाइक करिए गए और दोस्तों साइब कीजिएगा थैंकिसों मज कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो